अब हम इस साल की सबसे लंबी रात और इस साल के सबसे छोटे दिन का एक छोटा सा विश्लेषण करेंगे। आज पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध यानी नॉर्दर्न हेमिस्फेयर वाले देशों में इस साल का सबसे छोटा दिन रहा। यहां छोटे दिन से अर्थ है कि सूर्य की किरणें पृथ्वी के इस हिस्से पर सबसे कम समय के लिए पड़ी, यानी आज का दिन बहुत छोटा रहा और रात सबसे लंबी रहेगी। विज्ञान की भाषा में इस एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट को Winter solstice कहा जाता है। यह घटना हर साल होती है, यानी हर वर्ष पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध पर सबसे बड़ा और सबसे छोटा दिन होता है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ऐसा होता क्यों है? तो पृथ्वी से जुड़ी इस अनोखी घटना को आज हम बहुत ही सरल शब्दों में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इसलिए आज आपको यह खबर पूरे परिवार के साथ, खासतौर पर अपने बच्चों के साथ जरूर देखनी चाहिए। सबसे पहले आप इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा को समझिए। ये एक काल्पनिक रेखा होती है जो पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध को विभाजित करती है। इस रेखा के नीचे वाला हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध होता है और ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध, यानी पृथ्वी दो हिस्सों में बंट गई, यानी ये पृथ्वी को दो हिस्सों में बांट देती है। सूर्य का चक्कर लगाते समय पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों में उसकी किरणें पड़ती हैं। ऐसा होने पर ही किसी एक हिस्से पर सूर्य उदय होता है और जब सूर्य की किरणें उस हिस्से पर नहीं पड़ती तो वहां रात हो जाती है। यानी दिन और रात का विज्ञान यही है, यही दिन और रात का चक्र है। अब हम यहां आपको यह बताते हैं कि इस प्रक्रिया में दिन छोटे और रातें लंबी कैसे हो जाती हैं। असल में हमारी पृथ्वी सीधी नहीं है, मतलब इसके घूमने का जो अक्ष है वो सीधा नहीं है। पृथ्वी 23.5 डिग्री के कोण पर झुकी हुई है। इस कोण पर जब सूर्य पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में मौजूद होकर मकर रेखा में होता है तो पृथ्वी के इस हिस्से पर सूर्य की किरणें ज्यादा देर के लिए नहीं पड़ती। इससे यहां दिन छोटे हो जाते हैं और रातें लंबी हो जाती हैं और इस astronomical इवेंट को ही Winter solstice कहा जाता है। हर वर्ष 20 से 23 दिसंबर के बीच यह घटना देखी जाती है। 20 से 23 दिसंबर। पिछले साल 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध वाले देशों में साल का सबसे छोटा दिन रहा था। भारत इसी हिस्से में आता है। हालांकि इस घटना का हमारे देश पर ज्यादा असर नहीं पड़ता। हमारे यहां इस दिन केवल 1 से 2 मिनट का अंतर होता है, यानी जो दिन छोटा होता है 1 से 2 मिनट के बीच ही छोटा होता है। लेकिन जो देश नॉर्थ पोल के करीब हैं वहां इसका सबसे ज्यादा असर दिखता है। रशिया के सेंट पीटर्सबर्ग में सुबह 10 बजे सूर्य दिखाई दिया और तीन बजकर तिरपन मिनट पर सूर्य अस्त भी हो गया, यानी वहां आज का दिन 6 घंटे से भी छोटा रहा। इसी तरह अमेरिका के अलास्का राज्य में 4 घंटे से भी छोटा दिन रहा। भारत की बात करें तो दिल्ली में आज सुबह सात बजकर दस मिनट पर सूर्य उदय हुआ और शाम पांच बजकर उनतीस मिनट पर सूर्य अस्त हो गया। हालांकि ऐसा नहीं है कि पृथ्वी पर सभी देशों में यह स्थिति एक जैसी होती है। उत्तरी गोलार्ध वाले देश में जहां आज साल का सबसे छोटा दिन है, वो दक्षिणी गोलार्ध वाले देशों में आज साल का सबसे बड़ा दिन है।
इन देशों में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका जैसे देश शामिल हैं। इसका मतलब यह है कि सूर्य का चक्कर लगाते हुए पृथ्वी के जिस हिस्से पर सूर्य की किरणें कम पड़ती हैं, वहां सर्दियों का मौसम शुरू हो जाता है और जहां सूर्य की किरणें ज्यादा पड़ती हैं, वहां गर्मियां शुरू हो जाती हैं और यह प्रक्रिया इसी तरह चलती रहती है। आपको अगर याद हो तो आपने स्कूल में भी इसे पढ़ा होगा। हमें उम्मीद है कि आप छोटे दिन और लंबी रातों का विज्ञान समझ गए होंगे। इसलिए अब हम आपको आज के दूसरे सबसे बड़े एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट के बारे में बताएंगे। वो क्या है, अब देखिए। सौर मंडल के दो बड़े ग्रह बृहस्पति और शनि यानी जुपिटर और सैटर्न एक दूसरे के बेहद नजदीक आ गए हैं और इसे विज्ञान की भाषा में द ग्रेट कंजंक्शन कहा जाता है। द ग्रेट कंजक्शन कहा जाता है इसे। यह संयोग तब बनता है जब दो ग्रह एक दूसरे के बेहद करीब आते हैं और कुछ ऐसा ही अभी अंतरिक्ष में घट रहा है। तीन सौ सत्तानवे वर्षों बाद बृहस्पति और शनि का मिलन अब देखा जा सकता है और ये दोनों ग्रह इस समय एक दूसरे से शून्य दशमलव एक डिग्री के अंतर पर मौजूद हैं। अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा के मुताबिक इन दोनों ग्रहों का ऐसा मिलन इससे पहले वर्ष 1623 में देखा गया था। यानी ये अंतरिक्ष की एक दुर्लभ और अद्भुत घटना है जिसे आप अपनी टीवी स्क्रीन पर इस समय देख रहे हैं। यानी इस समय पृथ्वी, बृहस्पति और शनि ग्रह इस समय एक रेखा पर मौजूद हैं, लेकिन शनि और बृहस्पति ग्रह की वास्तविक दूरी अब भी बहुत दूर है। अब भी ये जो दूरी है ये तिहत्तर करोड़ किलोमीटर से ज्यादा की है, तिहत्तर करोड़ किलोमीटर। और इसे आप कहते हैं कि यह सबसे करीब है। 26 अक्टूबर को ये दोनों ग्रह एक दूसरे से काफी दूर थे, लेकिन बाद में ये अंतर कम होता चला गया और इस समय ये दोनों ग्रह एक ही रूप में नजर आ रहे हैं। आप चाहें तो इसे बृहस्पति और शनि ग्रह का दुर्लभ मिलन भी कह सकते हैं। दिल्ली के लोग अब से कुछ देर में लगभग 11 बजे आज रात को इस संयोग को देख सकते हैं। जुपिटर को सूर्य का एक चक्कर लगाने में लगभग 12 वर्ष लगते हैं। सैटर्न यानी शनि ग्रह उनतीस दशमलव चार वर्षों में इसका एक चक्कर लगाता है। लेकिन जब ये दोनों ग्रह सूर्य का चक्कर लगा रहे होते हैं तो हर 20 साल में दोनों एक दूसरे के भी बेहद करीब आ जाते हैं। वर्ष 2000 में भी ऐसा हुआ था, लेकिन तब यह संयोग दिन के समय बना था, इसलिए इसे देखा नहीं जा सका। लेकिन अब आप आज रात इसे देख सकते हैं। यह संयोग दुर्लभ इसलिए भी है क्योंकि इसके बाद अब वर्ष 2080 में ही जुपिटर और सैटर्न इतने पास आएंगे और तब इन्हें देखा जा सकेगा।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.